नमो नारायण, नमो नारायण, नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चरा। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, जो कह रहा हूं थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। उम्मीदें हमें छोड़कर कभी नहीं जाती है, जल्दबाजी में हम ही उसे छोड़ देते हैं। इसलिए धैर्य और संयम सफलता का मूल मंत्र होता है, इस बात का ध्यान रखें। और एक बात और कहना चाहता हूं, अगर दृष्टि लक्ष्य पर हो और कदम राह पर हो तो ऐसे कोई राह नहीं है जो लक्ष्य तक नहीं जाती हो। नमो नारायण, नमो नारायण, नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, फरवरी 2024 का महीना नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से kaisa rahega, ये वीडियो उस पर है। फरवरी 2024 बारह के बारह राशियों के लिए क्या संकेत दे रहा है, क्या लाभ मिलेगा, क्या काम बनेंगे, क्या आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, क्या रोगों से पीछा छूटेगा, क्या अपनों का साथ मिलेगा। नक्षत्र गणनाओं के आधार पर बारह के बारह राशिफल का वीडियो लेकर आपके सामने हूं। मित्रों, साथियों, ये एक जनरल प्रोडक्शन है, लगन का भी ध्यान में रखा हूं, लेकिन मैं आपसे निवेदन करूंगा राशिफल चंद्र राशि से देखेंगे तो बड़ा अच्छा रहेगा, नाम राशि से देखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। और ये जनरल है, आप चाहते हैं कि आपके बारे में कोई जानकारी आपको चाहिए, आप चाहेंगे आपका ये महीना कैसे बीतेगा, तो इसके लिए नंबर नीचे आ रहे हैं, इन नंबरों पर संपर्क करके आप बात कर सकते हैं। अब मैं बात करूंगा कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों के लिए फरवरी 2024 का महीना kaisa rahega? कर्क राशि वालों के लिए संपूर्ण नक्षत्र गणनाएं फरवरी 2024 के महीने में क्या संकेत दे रही, इस विषय पर आ रहा हूं। ये वीडियो कर्क राशि वालों के लिए। अब कर्क राशि के राशिफल पे आऊं उससे पहले कर्क राशि के बारे में कुछ बातें करना चाहता हूं। और ये थोड़ा सा नक्षत्रों के आधार पर है कि कर्क राशि के जिन नक्षत्रों में जातक का जन्म हुआ तो शारीरिक बनावट कैसी होगी, उसके विचार कैसे होंगे, काम कैसे करेगा। ये मेरा अनुभव है, लादने का स्वभाव मेरा नहीं है। कर्क राशि में जन्मे जातक अमूमन मैंने देखा कि उनका जो कद काठी वो सामान्य रहती है। हाथों की बनावट मैंने अमूमन देखी कि चपटी जैसी रहती है, हथेलियां कोमल होती है और अंगुलियां थोड़ी सी मोटी जैसी होती है। ये उनके शरीर की बनावट है। भावुक बहुत होते हैं ये लोग, दूसरों के जीवन से बहुत मतलब रखते हैं। यदि आपकी कर्क राशि तो टटोलिएगा, अपने जन्मभूमि से इनका बहुत लगाव होता है, अपने परिवार से भी इनका बहुत लगाव होता है, लेकिन इन्हें स्थान परिवर्तन बहुत करना पड़ता है। स्वभाव दृढ़ भी है लेकिन इमोशन दुर्बलता का संकेत भी मिलता है, मतलब मनोस्थिति परिवर्तनशील रहती है। ये मैंने देखा है।
कि कर्क राशि के लोग अपनी शर्तों पर जीवन जीना पसंद करते हैं। कर्क राशि वाले व्यक्ति अपने अनुसार निर्माण कराने के लिए पुराने विचारों और पुरानी मान्यता का भी त्याग कर सकते हैं। इन्हें घुमाना, इन्हें मूर्ख बनाना, इन्हें भटकाना इतना आसान नहीं होता है। ये चाहे संसार में कहीं घूम ले, कहीं बड़ी बड़ी यात्राएं कर ले, इनका मन हमेशा घर में ही लगता है, लौट कर घर इनको आना होता है। ये लोग पुराने चित्रों को, ग्रंथों को विशेष रुचि रखते हैं। ये घटनाएं मैंने कर्क राशि में देखी जो मैं आपको बता रहा हूं। तो देखिएगा यदि आपकी कर्क राशि है तो क्या कुछ मेल खाता है? नमन आ रहे। अब मैं बात करूंगा कि फरवरी 2024 का महीना kaisa rahega, तो इसके लिए आपको थोड़ा सा पहले ग्रह योगायोग को देख लेते हैं। कर्क राशि वालों के लिए धनेश सूर्य देव बारहवें और तीसरे भाव के स्वामी बुधदेव के साथ बुधादित्य योग में सप्तम भाव में संचरण करेंगे। बारहवां व्यय है, हानि है, मोक्ष है, निजी बेड है, चिकित्सा है, अस्पताल है, विदेश है। तीसरा पुरुषार्थ है और सप्तम जीवन साथी है, विवाह है, साझेदार है, व्यापार है। ये तीन भाव प्रभावित हो रहे हैं सूर्यदेव और बुधदेव की वजह से। तेरह फरवरी को सूर्यदेव अष्टम भाव में विराजमान शनिदेव के साथ युति करेंगे और दसवें और पंचवें मंगलदेव जो है ये ये दोनों ही केंद्र और त्रिकोण, केंद्र के मालिक त्रिकोण में है। उस अवस्था में छठे भाव में लाभ और शुक्र भाव शुक्रदेव के साथ संचरण करेंगे। पांच फरवरी को मंगलदेव सप्तम भाव में गोचर करेंगे। बारह फरवरी को शुक्रदेव सप्तम भाव में आ जाएंगे। बृहस्पतिदेव छठे और नौवें भाव के अधिपति होकर कर्म स्थान दसम स्थान, कर्म स्थान में रहेंगे, दसम भाव में रहेंगे। अष्टम भाव में विराजमान शनिदेव से उनका त्रिकादश संबंध रहेगा। राहुदेव भाग्य स्थान मीन राशि में और केतुदेव पराक्रम स्थान कन्या राशि में संचरण करेंगे। यह है संचरण। अब इन संपूर्ण ग्रह योगायोगों का, युतियों का फरवरी के महीने में मोटा मोटा क्या संकेत मिल रहा है? यदि मैं कामकाज की बात करूं, नौकरी की बात करूं, व्यवसाय की बात करूं, धन की बात करूं, आर्थिक दृष्टिकोण की बात करूं, तो जो मेरी गणनाओं का संकेत, जो मेरा अनुभव है, वो कहते हैं कुछ अच्छा होगा, कुछ अच्छा मिलेगा, विघ्न बाधा परेशानी में कमी आएगी, धन की प्राप्ति होगी, रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे, कहीं न कहीं से जो आर्थिक पक्ष है वो आपकी पकड़ में रहेगा। यह महीना आपके लिए आगे बढ़ने और सफलता प्राप्ति के अच्छे संकेत दे रहा है। सप्तम भाव में सूर्यदेव और बुधदेव की युति बुधादित्य योग का निर्माण कर रही। तो यदि आप व्यापारी है, अपना व्यवसाय करते हैं, अपना कामकाज है, तो बड़े व्यापारियों के लिए आर्थिक स्थिति में मजबूती का संकेत बुधदेव दे रहे। दूसरे भाव पर बृहस्पति देव की पंचम दृष्टि, बृहस्पति विस्तार है, तो धनकोष के विस्तार, धनकोष में वृद्धि का संकेत, आवश्यकताओं की पूर्ति, सामाजिक और पारिवारिक विस्तार होगा। घर में नए मेहमान का आगमन है, आवश्यकताओं की पूर्ति, पुरुषार्थी संपूर्ण परेशानियों का निवारण। साथ ही चतुर्थ भाव पर बृहस्पति की सप्तम दृष्टि सामाजिक और पारिवारिक मानसिक स्थितियों को अच्छा बनाए। लेकिन एक बहुत जरूरी यहां पर है कि जो निजी रिश्ते, जो पारिवारिक संबंध है, इसमें पवित्रता और परिशुद्धता, अपनों के साथ किसी तरह का दगा नहीं होना चाहिए, क्योंकि चतुर्थ घर के स्वामी शुक्रदेव पंचमेश मंगलदेव के साथ छठे स्थान में गोचर कर रहे हैं, तो निजी संबंधों में खटास नुकसान देगा। निजी संबंधों में दगा, दुराव, भेद, ये आपको परेशानी में डाल सकता है। लेकिन जहां तक कैरियर की बात है, कामकाज या कारोबार का मामला है, ग्रहों की स्थितियां और युतियां आपको अवश्य लाभ और सफलता देगी। हाँ, जिस तरह के घर योगायोग है, मैं ये कह सकता हूं कि आपको इस महीने कुछ अच्छा होगा, कुछ अच्छा मिलेगा। पीड़ा और परेशानियों में कमी आएगी। स्वास्थ्य को लेकर भी थोड़े से आप राहत महसूस करें, लेकिन फिर भी स्वास्थ्य को लेकर सावधानी रखनी चाहिए। अब मैं आपके कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार, शिक्षा की बात करूंगा। और सबसे पहले शिक्षा पे आता हूं, कैरियर पे आता हूं, युवाओं पे आता हूं, विद्यार्थियों पर आता हूं, क्योंकि इस महीने युवा और विद्यार्थियों को कैरियर और एजुकेशन के हिसाब से कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम, संघर्ष है। कुछ उलझने भी है, कुछ तनाव भी है। मेहनत है, परिश्रम में संघर्ष है। पढ़ाई में अनावश्यक कठिनाई और विघ्न बाधाओं से एकाग्रता भी भंग हो सकती है। और माता पिता, बुजुर्गों का आश्रय और सहयोग पाना मन से सफलता के लिए बहुत जरूरी है। तो माता पिता आपको सहयोग करें, सहयोगी आपको सहयोग करें, तो उनके अनुसार चलना भी होगा। आपका सोशल सर्कल, आपका सोसाइटी, आपका मित्र सर्कल, आपका ध्यान पढ़ाई से हटाकर मौज मस्ती की ओर खींचेंगे, इससे आपको नुकसान हो जाएगा, इससे आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है, इस पर बचिएगा। सैर सपाटा और दोस्ती का मा-, माहौल आपको परेशानी दे सकता है एजुकेशन और कैरियर के हिसाब से। लेकिन उच्च शिक्षा में अध्ययनरत विद्यार्थियों के लिए नक्षत्र गणनाएं पूर्णतः उनके पक्ष में है, क्योंकि नवमेश बृहस्पति दसम भाव मेष राशि गोचर करेगी। इसीलिए वे युवा जो हायर एजुकेशन में या कैरियर को अपनी दिशा बनाने में प्रयासरत है, उन पर बृहस्पति देव की कृपा से अच्छे परिणामों का संकेत नजर आ रहा है। कोई कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, कोई परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, पांच फरवरी के बाद समय अनुकूलता का संकेत दे रहा है कंपटीशन में सफलता के लिए। लेकिन कैरियर की दिशा में किए गए प्रयास, सरकारी जॉब को लेकर किए गए प्रयास मनचाही सफलता का संकेत है। व्यर्थ के भय, भ्रम, भ्रम भ्रांति से दूर रखना बहुत जरूरी। बाकी लाभ मिलेगा, काम भी बनेंगे और धन की प्राप्ति भी होगी। हाँ, अब मैं जो चर्चा करूंगा वह है वो कि आपके कारोबार, आपकी नौकरी, आपका आर्थिक दृष्टिकोण, कैरियर आपका, कामकाज आपका। तो संपूर्ण गणनाओं की बात करूं तो कैरियर, कामकाज और आर्थिक दृष्टिकोण से फरवरी का महीना शुरुआत में अच्छा संकेत दे रहा है। छठे भाव के स्वामी बृहस्पति देव कर्म क्षेत्र दसम भाव में विराजमान है और बृहस्पति देव की पंचम दृष्टि धन भाव पर है।
सप्तम दृष्टि सुख भाव पर है और नवम दृष्टि छठे भाव पर है। कर्म के देवता शनिदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में अष्टम भाव में संचरण करे और बृहस्पति देव से त्रिएकादश संबंध है। शनिदेव की तीसरी दृष्टि दसम भाव में पड़ने से कैरियर, कामकाज, कारोबार, नौकरी के क्षेत्र में कुछ अच्छे परिणाम मिले। जो विघ्न बाधाएं थी, जो रुकावटें थी नौकरी को लेकर, उन रुकावटों से पीछा छूटेगा। अच्छे नौकरी संबंधी मसले आपके हल होंगे, कुछ नया करने का मौका मिलेगा। कार्यस्थल पर वर्चस्व बढ़ेगा। कैरियर में उत्तम अवसर के साथ साथ पदोन्नति का मौका भी मिलेगा। मंगल देवी माह की शुरुआत में योगकारक अवस्था में लाभेश शुक्रदेव के साथ बृहस्पति देव की मूल त्रिकोण राशि धनु में संचरण कर रहे हैं। तो कैरियर हो, चाहे नौकरी हो, चाहे आजीविका का कोई भी क्षेत्र हो, कारोबार का कोई भी क्षेत्र हो, बृहस्पति देव, मंगलदेव, शनिदेव के प्रभाव से आर्थिक स्रोत में वृद्धि, एक से अधिक आर्थिक स्रोत है और रोजगार के साधनों में वृद्धि के साथ साथ व्यापारिक वर्ग को कोई बड़ा सौदा, बड़ा अनुबंध भी प्राप्त हो सकता। पिछली संपूर्ण प्रतिकूल परेशान से छुटकारा मिलेगा। कार्यस्थल पर आपका वर्चस्व बढ़ेगा, शत्रु चाहकर भी आपको नुकसान नहीं कर पाएगा। बृहस्पति भाग्य से होकर कर्म स्थान में विराजमान है। भाग्य और कर्मों का मेल इसमें इसमें आपको सुख समृद्धि और कीर्ति में बढ़ोतरी करेगा। आप कार्य क्षेत्र में आने वाली सभी चुनौती को डटकर सामना करेंगे और सरकारी क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए बृहस्पति देव और शनिदेव अच्छा लाभ देंगे। कर्म में सक्रियता बढ़ेगी, आत्मविश्वास, व्यापार में तरक्की होगी। सप्तम भाव में विराजमान सूर्यदेव और बुधदेव बड़े व्यापारियों के लिए अच्छा लाभ का संकेत दे रहे हैं। आपका निजी व्यापार है, पुश्तैनी व्यापार है, तो लाभ तो मिलेगा, धन तो मिलेगा। आप विदेशों में रह रहे हैं, चाहे वो नौकरी हो, चाहे कामकाज हो, चाहे कारोबार, आपको सुदृढ़ता मिलेगी, आप में मजबूती आएगी। आयात और निर्यात के कार्य में व्यापारियों को अच्छा फायदा होगा, बैंक बैलेंस बढ़ेगा। एक से अधिक साधनों से आय प्राप्त होने से आर्थिक पक्ष मजबूत होगा, परंतु सुख सुविधाओं में बेतहाशा खर्च पर अंकुश नहीं रखा तो थोड़ी सी परेशानी भी है। कैरियर, कारोबार, नौकरी के हिसाब से कहीं न कहीं से गांठें खुलती हुई नजर आएगी, वर्चस्व में बढ़ोतरी होगी। जॉब को लेकर कुछ अच्छे अवसर भी मिलेंगे, नए कारोबारी संबंध भी बनेंगे। पद प्रतिष्ठा में वृद्धि के साथ साथ सोच सकारात्मक रहेगी और निर्णय क्षमता मजबूत रहेगी। ये था कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय और आर्थिक दृष्टिकोण को लेकर फरवरी के महीने में कर्क राशि वालों के लिए संकेत। मैं पारिवारिक दृष्टिकोण की बात करूं तो सामाजिक और पारिवारिक दृष्टिकोण से माह की शुरुआत अच्छी रहेगी। सामाजिक सेवाओं का अवसर मिलेगा, सामाजिक सरोकार बढ़ेगा और समाज में प्रतिष्ठित लोगों के साथ आपके संबंध बनेंगे। निजी संबंधों को लेकर माह का पूर्वार्ध हिस्सा बहुत अच्छा है। परिवार का साथ मिलेगा, परिवार के साथ बैठने का मौका मिलेगा और पारिवारिक परेशानी से मुक्ति भी मिलेगी। लेकिन रिश्तों को दिमाग से नहीं, दिल से निभाने का प्रयास करें। व्यर्थ की बहसबाजी, तकरार, वाद विवाद, तर्क वितर्क, प्रपंच, तू तू मैं मैं के चक्कर में ना पड़े। पांच फरवरी पंचमे मंगलदेव सप्तम भाव में गोचर करें, बारह फरवरी को लाभ शुक्रदेव सप्तम भाव में आ जाएंगे। पंचमे सप्तम भाव और एकादश भाव में ये केन प्रकार कहीं न कहीं से कुछ न कुछ लाभ और सफलता मिलेगी। निजी संबंधों के लिए ये संकेत बहुत अच्छा है। वे लोग जो अविवाहित थे उनके लिए नक्षत्र गणना पूर्णता शादी का संकेत दे रही है।
कैरियर तो अच्छा रहेगा, धन अच्छा मिलेगा, लेकिन शादी विवाह संबंधी कोई परेशानी है उससे भी छुटकारा मिल जाएगा। विवाह योग्य अच्छे रिश्तों की प्राप्ति होगी। साथ ही जो लोग विवाहित है उन्हें संतान प्राप्ति के लिए भी यह महीना उत्तम लाभ का संकेत दे रहा है। दसम भाव में विराजमान बृहस्पति की सप्तम पूर्ण चतुर्थ भाव पर रहेगी। पारिवारिक जीवन में राहत में आप नया मकान खरीद सकते हैं, कोई प्लॉट खरीद सकते हैं, कोई गाड़ी खरीद सकते हैं, निवेश कर सकते हैं। अच्छा समय आपके लिए। ये जो समय ऐसा है जहां आपकी सोच आशावादी रहेगी, पारिवारिक रिश्तों में प्रेम बढ़ेगा, एक दूसरे की भावनाओं की कदर करेंगे, वैवाहिक जीवन की अनुकूलता की वजह से जीवन साथी कंधा से कंधा मिला खड़ा रहेगा और कारोबार में सफलता के उत्तम अवसर मिलेंगे। हाँ, शत्रु पक्ष से थोड़े रिश्ते अच्छे बने रहे, समझौतावादी नीति अपना। शत्रुओं के साथ तकरार आपका नुकसान करेगी, इससे बचना चाहिए। कर्क राशि वालों स्वास्थ्य के लिहाज से पंचमेश मंगलदेव का छठे भाव में बैठना पेट संबंधी समस्याओं के संकेत दे रहा है। खान पान, पाचन, आंतें संबंधी कोई परेशानी आपको मुसीबत में डाल सकती है। और शुक्रदेव के साथ संचरण कर रही है ये युति, तो खान पान को लेकर संतुलित रहना बहुत जरूरी। नशा नहीं करें, नशे से दूर रहे, अन्यथा शारीरिक समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। सप्तम भाव में सूर्यदेव और बुधदेव की युति स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं की ओर इशारा कर रहे हैं, लापरवाही। शुगर है तो तुरंत चिकित्सा का सहारा ले, आयुर्वेद का सहारा ले, अच्छा रहेगा। अष्टम भाव में विराजमान शनिदेव भी आपको स्वास्थ्य संबंधी सावधानी का संकेत दे रहे, बहुत जरूरी, थोड़ा सावधान है, लेकिन शनिदेव की कृपा से राहत भी मिलेगी। लेकिन पुरानी बीमारियों के प्रति सचेत रहना बहुत जरूरी है। यात्राओं में सावधानी बरतें और दैनिक दिनचर्या नियमित रखें। ये था नक्षत्र गणनाओं के आधार पर कर्क राशि वालों के लिए 2024 फरवरी के महीने का संकेत। अब उपाय क्या करें कर्क राशि वालों? हर हर शनिवार के दिन शनि मंदिर जाइए, शनिदेव का श्रद्धापूर्वक पूजन करिए, तेलाभिषेक करिएगा। सुधासन पे बैठकर वहीं दशरथ कर शनि स्तोत्र के सात पाठ सुने। शनिदेव की प्रतिमा के आसपास बैठकर ये पाठ करने से आपको पूर्ण फल प्राप्त होगा। शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए नीलांजनम समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छायामार्तम शंभुदम तम नमामि, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। आप दिल्ली एनसीआर में रहते हैं तो श्री शनिधाम शनि तीर्थ असोला फतेहपुर बेरी में पधारिए, करिए प्रभु के दर्शन पूजन तेलाभिषेक, आपके कष्ट मिटेंगे। दिल्ली छतरपुर मेट्रो स्टेशन से चार किलोमीटर आगे असोला और फतेहपुर बेरी की पावन भूमि में ये शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र है और आपका स्वागत है। मैं भी शनिवार के दिन शनिधाम में रहता हूं और आपसे जरूर मिलूंगा। शिव गायत्री का पाठ पूरे महीने समय निकाल कर जरूर करें। ओम तत्पुरुषाय विद्महे, ये ये गायत्री है, इस मंत्र का जाप, शिव गायत्री का जाप करना चाहिए। त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वा रुक्मी बंधनात् मृत्यु मुमुक्षिम, मृत्युंजय मंत्र का जाप करने भी से आपको सारे कष्ट, सारी परेशानी का छुटकारा मिलेगा।
तो ये था कर्क राशि वालों के लिए नक्षत्र गणनाओं के आधार पर फरवरी 24 का राशिफल, मेरे अनुभव का आकलन। न भय न भ्रम न भ्रांति न विवाद न तर्क, शकन उपनगदगर आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो मानो आपकी मर्जी। हाँ, आकलन मेरा था, मेरे से कोई भूल होगी दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धि से रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमस्कार। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि Daati Maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है Daati Maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें Daati Maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि सन्निधान गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि Daati Maharaj के साथ सन्निधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।